नमस्कार व्यापारी बंधुओं, नया दिन, नई सुबह, नया प्रिंटर और नया कैलिब्रेशन। आज जो है, आज हम लोग समझेंगे कि जो टीवीएससी का ज़ेनपर्ट प्रिंटर है, टीवीएससी का ज़ेनपर्ट जो प्रिंटर है फोर इंच का है, सिक्स I P S इसका स्पीड है, आपका one inch core, half inch core, दोनों इंच कोर लग जाती हैं, रिबन स्पिंडल। Then आप इसको जो इस वेरिएंट्स को कहाँ कहाँ पे यूज ले सकते हो, आप इसको फैक्ट्री ऑब्लिक वेयर हाउसेज हैं, गारमेंट शॉप्स हैं, स्कूल्स ऑब्लिक कॉलेजेस में आप लाइब्रेरी के लिए यूज़ में ले सकते हैं, लेबल निकालने के लिए, सुपरमार्केट है, किराना शॉप्स है, मेडिकल शॉप्स है, ज्वेलरी शॉप्स है, तो आप इसको कई सारे वेरिएंट्स पे यूज़ आप ले सकते हैं। दोस्तों आप लोगों का बहुत सारा प्यार हमारे चैनल में आ रहा है और आता ही जा रहा है और हम लोग उसको एक्सेप्ट करने के लिए बैठे हैं। तहे दिल से आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत। दोस्तों ज़ेनपर्ट जो प्रिंटर है, ज़ेनपर्ट में लेबल और रिबन कैसे इंसर्ट होगा, या जो आप लोग कुछ ना कुछ गलतियां करते हो तो इसका हमारे चैनल में आपको पुराना वीडियो मिल जाएगा कि लेबल और रिबन कैसे इंसर्ट होगा, या इसी के लिंक में इसी के लिंक में आपको इसी के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका मिल जाएगा, तो आप उसे समझ सकते हैं। या कहीं कुछ आपको दिक्कत आती है तो आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं। हमारे कुछ पेड वीडियोज़ हैं तो आपको दिक्कत आती है तो हम लोग पैसा कुछ ले करके आपको प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट कर देते हैं। दोस्तों आज हम लोग समझेंगे कि ये जो प्रिंटर है, ये प्रिंटर कैलिब्रेट कैसे होगा। जब भी आप लेबल और रिबन लगाएंगे तो लेबल और रिबन जब भी आप लगाएंगे, जैसे ये लेबल अभी हमने लगा लिया तो अभी ये लेबल आपका फाड़ने की पोजीशन में नहीं रहेगा। ये देखिए, ये आपका लेबल फाड़ने की पोजीशन में नहीं है। क्यों? जैसे देखिए ये आपका हाफ हाफ आ रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको प्रिंटर ऑन करना है। सिंपल हमने प्रिंटर ऑन कर दिया। प्रिंटर ऑन करने के बाद ये आपका ग्रीन लाइट आएगा। ग्रीन लाइट मीन्स कि आपका लेबल और रिबन कहीं ना कहीं प्रॉपर लग चुका है। या जैसे हम फीड करेंगे तो फीड करने के बाद ये क्या है, एक बार ये लेबल फाड़ने की पोजीशन में देगा। ये अभी लेबल फाड़ने की पोजीशन में आ गया, ये आपका प्रॉपर लेबल कट पोजीशन में आ गया। और आपको अगर इसको फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट करना है, इसको पूरा का पूरा कैलिब्रेट करना है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, प्रिंटर आपको ऑफ करना है, लेबल रिबन आपने लगा ही लिया। आपको ये वाला बटन, एक ही बटन है इसमें। नॉर्मली जो प्रिंटर्स पहले आते थे तो उसमें दो बटन आते थे, पॉज वाला आता था, फीड वाला आता था। अभी कंपनी क्या है, कंपनी ने अभी कहीं ना कहीं चीज़ें अपग्रेड कर दी हैं। टेक्नोलॉजी जो है, टेक्नोलॉजी बहुत फास्ट चल रही है। जैसे आपका one D two two G three G four G five G आने वाला है। तो दोस्तों इसको कैलिब्रेट करने के लिए हमें क्या करना है, इस बटन को प्रेस करके रखना है और हमने प्रेस करके रखना है। इसमें फाइव टाइम्स आपका रेड लाइट आएगी, then five times आपकी पिंक वाली लाइट, येलो वाली लाइट आएगी, तब अपने को छोड़ देना है। तो हमने ये इसको प्रेस करके रख लिया और ये आपका प्रिंटर ऑन किया। अभी पहले रेड आएगी, देखिएगा एक दो तीन चार पाँच, उसके बाद पिंक एक दो तीन चार पाँच, ये हमने छोड़ दिया। तो ये प्रिंटर क्या है, प्रिंटर अपने आप कैलिब्रेट होगा। प्रिंटर का जो इंटरनल है, इंटरनल प्रिंटर प्रिंट करेगा और ये भी आपका लेबल फाड़ने की पोजीशन में आ जाएगा। ये आपका ऐसे लेबल फाड़ने की पोजीशन में आ गया और जो प्रिंटर का इंटरनल है, प्रिंटर का इंटरनल इसने प्रिंट कर दिया। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये प्रिंटर ऑफ करना है और ये सिंपल प्रिंटर ऑन कर देना है। तो ये आपका फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट हो चुका है प्रिंटर। फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट से बेनिफिट ये मिलता है, कभी-कभी आप लोगों का इश्यूज़ ये आता है कि आधा इस लेवल में प्रिंट करना है, आधा उस लेवल में प्रिंट कर रहा है। तो जब भी आप बारटेंडर से प्रिंट देते हैं, लेबल शॉप से प्रिंट देते हैं, अपने सॉफ्टवेयर से प्रिंट देते हैं, तो वो कैलिब्रेट करने के बाद प्रिंटर आपका सेंसर सेंस करके बराबर लेबल फाड़ने की पोजिशन में दे देगा या आपका पूरा का पूरा कटर पोजीशन में दे देगा। जैसे अभी हमने क्या किया, कैलिब्रेट करने के बाद प्रिंटर ऑफ किया, फिर ऑन किया, अभी हमने ये प्रेस किया तो ये आपका बराबर लेबल फाड़ने की पोजीशन में आ रहा है। देखिए वन टू वन निकलेगा और पूरा का पूरा लेबल आपका फाड़ने की पोजीशन में निकलेगा। दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल में अपना प्यार देने के लिए। धन्यवाद।